हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। मैं आपकी shweta ma'am. बच्चों, आज इंग्लिश स्पीकिंग का आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ। देखिए, पिछला मैंने आपको पढ़ा दिया था यहाँ तक, चैप्टर 16 हमारा हो गया था बच्चों, ठीक है, यहाँ तक हमारा कंप्लीट हो गया था। आज हम स्टडी करेंगे चैप्टर 17। ओके, ये बच्चों हमारा चैप्टर 17, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर 17 में हमको क्या पढ़ना है? teacher. teacher क्या कहते हैं? ये हमारा teacher और स्टूडेंट की बातें जो हैं ये क्लास में है ना, कभी भी ये स्कूल के अंदर जो teacher स्टूडेंट की बातें हो रही हैं क्लास में हो सकती हैं, क्लास के बाहर हो सकती हैं। तो उस तरीके से teacher अगर ये बोलते हैं तो स्टूडेंट को क्या आंसर देना है। teacher कह रहे हैं हु विल आंसर। मान लीजिए teacher ने कोई क्वेश्चन पूछा और उसके बाद टीचर्स पूछ रहे हैं बस सभी बच्चों से कि हु विल आंसर, कौन उत्तर देगा, ये मेरे इस क्वेश्चन का जवाब कौन देगा। स्टूडेंट क्या कहते हैं? शुड आई मैम। एक एक बच्चे हाथ ऊपर करके बोलते हैं शुड आई मैम, मतलब मैं आंसर दूं। नेक्स्ट है teacher कह, अगर कहते हैं हुज पेन इज दिस, मान लो ये पेन है, ठीक है, पड़ा हुआ मिला teacher को, teacher कहते हैं हुज पेन इज दिस, या किसका पेन है, ठीक है, हुज पेन इज दिस, या किसका पेन है। तो जिसका पेन रहेगा वो स्टूडेंट हाथ ऊपर करके बोलेगा इट्स माइन, या मेरा है, इट्स माइन, या मेरा पेन है। ओके, उसके बाद teacher कहते हैं हुज कॉपी इज दिस, या कॉपी किसकी है। तो स्टूडेंट्स क्या कहेंगे? इट्स माइन, जिनकी रहेगी वो हाथ ऊपर करके बोलेंगे इट्स माइन, या कॉपी मेरी है। ठीक है बच्चों, आप लिखते भी चलिए चैप्टर 17, ठीक है, और यहाँ तक वीडियो पॉज करके ये वाली लाइन, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन, यहाँ तक आप पहले लिख लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। वीडियो को रोक करके बच्चों ये 3 कर लीजिए। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। teacher कहते हैं have you brought your English book, क्या बच्चों तुम लोग अपनी इंग्लिश की बुक लाए हो? अब कुछ भी पूछ सकते हैं, इंग्लिश की बुक पूछ सकते हैं, होमवर्क रजिस्टर पूछ सकते हैं, या जिस चीज़ के लिए टीचर्स ने बोला हो, ठीक है, यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। Have you brought your English book, क्या तुम अपनी इंग्लिश बुक लाए हो? तो स्टूडेंट्स, सारे स्टूडेंट्स एक साथ मिलकर के क्या बोलेंगे? बोलेंगे यस मैम, हम लाए हैं, ठीक है, या जो लाए हैं वो बच्चे आंसर देंगे यस मैम, हम लेकर आए हैं। आगे देखिए, teacher कहते हैं have you taken a bath today, बच्चों क्या तुम लोग आज नहाए हो? तो स्टूडेंट आंसर देंगे यस आई हैव, है ना, yes I have taken bath भी बोल सकते हैं, या शॉर्ट में यस आई हैव, मतलब हम नहाए हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है स्टूडेंट teacher कहते हैं have you brushed your teeth today, क्या तुमने आज ब्रश किया? स्टूडेंट यस I have, ठीक है, हमने ब्रश किया। नेक्स्ट है, teacher कहते हैं do you take milk every day, क्या तुम रोज दूध पीते हो? स्टूडेंट कहते हैं यस मैम, मतलब हाँ हम रोज दूध पीते हैं। नेक्स्ट है, teacher ने पूछा do you wash your hand before taking meal, खाना खाने से पहले क्या तुम अपने हाथ, अपने हैंड वॉश करते हो, हाथ धोते हो? तो स्टूडेंट क्या कह रहे हैं, यस मैम, मतलब हम ऐसा करते हैं। तो जहाँ तक हमने लिख लिया था थर्ड पॉइंट तक, अब बच्चों यहाँ फोर्थ पॉइंट यहाँ से स्टार्ट होता है, तो यहाँ से शुरू करिए आप और यहाँ तक राइट डाउन कर लीजिए, पहले यहाँ तक लिख लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। ओके बच्चों, नेक्स्ट है, teacher ने पूछा do you wish your parents good morning good night, क्या तुम अपने पेरेंट्स को मॉर्निंग में गुड मॉर्निंग और रात में नाइट में गुड नाइट विश करते हो? ठीक है, तो स्टूडेंट बोलते हैं यस मैम, यानी कि हम करते हैं। ओके बच्चों, तो यहाँ तक लिख लीजिए आप लोग, ये वाली लाइन कंप्लीट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ये हमारा चैप्टर 17 डन। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर की तरफ। नेक्स्ट चैप्टर बच्चे हमारा चैप्टर 18, ठीक है स्टूडेंट्स, इसमें देखिए teacher क्या कह रहे हैं, do you trim your nails every week, क्या तुम अपने नेल्स को हर सप्ताह में, हर सप्ताह में ट्रिम करते हो, यानी कि उसको छोटे करते हो, उसको काटते हो? स्टूडेंट बोलेंगे yes ma'am. Teacher, do you keep things on proper place, क्या घर जाने के बाद आप अपनी चीज़ों को जगह पर रखते हैं, प्रॉपर प्लेस पर रखते हैं? जैसे आप अपने बैग को अपनी जगह पे, बैग की जहाँ जगह है वहाँ रखते हैं, अपने शूज़ निकाल करके, सॉक्स निकाल करके जगह पर रखते हैं, अपने यूनिफॉर्म को क्या आप जगह पर रखते हैं? ठीक है, तो ये चीज़ें, क्या आप अपने सामान को जगह पर रखते हैं? स्टूडेंट्स का आंसर यस मैम। ये गुड स्टूडेंट्स के आंसर हैं जो ऐसा करते हैं।
Teacher, do you do your work yourself? क्या आप अपने काम, जो आप काम अपना खुद कर सकते हैं, क्या वो काम अपना आप खुद करते हैं खुद से? स्टूडेंट्स कहेंगे यस मैम। कौन सा काम? जैसे अभी हमने देखा कि चीज़ों को जगह पे रखना, ये काम बच्चे कर सकते हैं। अपने बैग को, अपने बुक्स को, नोटबुक को संभाल करके रखना, फटे नहीं, है ना। पढ़ने के बाद बैग को में वापस सारी चीज़ें जमा करके रख देना, ठीक है। और एक टाइम से स्टडी करना, ये सारा काम आपका खुद का है, ठीक है। खुद आप सुबह जल्दी उठते हो, ब्रश करते हो, रनिंग करते हो, एक्सरसाइज करते हो, ये सब काम भी आपका खुद का है, ठीक है। स्टडी के लिए आपको बोलना ना पड़े, खुद स्टडी करें, खुद होमवर्क करें। तो ये सारे काम क्या आप अपना काम खुद से करते हैं, ये सब आपके अपने खुद के काम है। तो क्या आप अपना ये काम खुद करते हैं? तो स्टूडेंट अगर गुड स्टूडेंट है तो क्या बोलेगा? Yes ma'am. Okay. Teacher, do you help your mother in household work? Household work का मतलब घर के काम में क्या आप अपनी मम्मी की मदद करते हैं? जैसे मम्मी ने कुछ भी बोला कि बेटा जरा वो ला करके देना किचन से, तो क्या आप ये काम करते हो? ठीक है, हेल्प करते हो अपनी मम्मी की। हेल्प का मतलब ज़रूरी नहीं है कि बहुत बड़ा काम, छोटे-छोटे काम भी, जैसे आपसे कुछ भी पूछा जाए, कुछ मांगा जाए, आपकी मम्मी कुछ कहती हैं कि थोड़ा उसको ढक देना, थोड़ा ऐसे कर लेना, तो क्या चीज़ वो आप करते हो, हेल्प करते हो? तो अगर एक गुड स्टूडेंट है तो क्या आंसर देंगे? यस मैम। तो बच्चों यहाँ से यहाँ तक पहले आप लोग राइट डाउन कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ओके बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, how was your Sunday? अगर आप स्कूल आते हैं मंडे को, ठीक है, तो बीच में संडे पड़ा, तो आपसे कोई भी पूछेगा how was your Sunday, आपका संडे कैसा गया, या टीचर्स पूछेंगे, तो आप क्या बोलेंगे? It was rocking. या जरूरी नहीं है संडे ही हो, संडे के जगह पे कुछ भी, जैसे आपका हॉलीडे है, वैकेशन है, ठीक है, तो कहेंगे how was your vacation, आपका वैकेशन कैसा गया, अच्छा गया, तो आप बोल सकते हैं it was rocking, अच्छा था। नेक्स्ट है teacher, what is time like, या teacher ही नहीं कोई भी पूछ सकता है कि समय क्या हुआ है, तो आपको बोलना है it is nine O clock. अगर नौ बजे है तो दस बजेंगे तो it is ten O clock, ठीक है, it is eleven O clock. इस तरीके से आपको आंसर देना है। और आपको अगर किसी से पूछना है कि टाइम क्या हुआ तो ऐसे ही पूछेंगे what is time like, ठीक है, समय क्या हुआ है।
स्टूडेंट, अब स्टूडेंट्स कैसे क्या चीज़ पूछ रहे हैं, अब देखिए, अब स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं और मैम आंसर दे रही हैं, ठीक है, या स्टूडेंट पूछ नहीं रहे हैं, स्टूडेंट्स कह रहे हैं। अगर मैम बोर्ड के सामने खड़ी हैं, ठीक है, और आपको दिखाई नहीं दे रहा है, जो सारा लिखा हुआ है, आपको बोलना है कि मैम थोड़ा सा साइड हो जाइए, तो आप बहुत पोलाइटली, है ना, पोलाइटली का मतलब विनम्रता पूर्वक, क्योंकि आपकी teacher है तो ऐसे थोड़ी बोलेंगे साइड हो जाओ, ऐसे नहीं बोलेंगे ना, विनम्रता पूर्वक आप एक रिक्वेस्ट करके कैसे बोलेंगे teacher से, तो हम बोलेंगे excuse me ma'am, would you please move aside, ठीक है, ये पोलाइटली हम इस तरीके से बोलेंगे। तो मैम क्या बोलेंगी, ओ श्योर why not, हाँ क्यों नहीं, ठीक है, और वो साइड हो जाएँगी। ओके, अब स्टूडेंट्स कहते हैं, अगर पूछना है स्टूडेंट्स को कि मैं क्या यहाँ बैठ सकता हूँ, तो मान लीजिए कोई सीट खाली है, पीछे आप बैठे हुए हो और बोर्ड पर से आपको दिखाई नहीं दे रहा है, तो आप पूछ रहे हैं कि मैं क्या यहाँ बैठ सकता हूँ, तो कैसे बोलेंगे, ma'am may I sit here, M A Y में है बेटा ये, है ना, ma'am may I sit here, क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ। मैम बोलेंगी अगर स्पेस फ्री है तो श्योर, हम्म, मतलब क्यों नहीं, हाँ बैठ जाओ। उसके बाद स्टूडेंट पूछ रहे हैं ma'am may I take it, क्या मैं इसको ले सकता हूँ, कुछ भी, मान लीजिए एक्स्ट्रा पेन पड़ा हुआ है, तो आप पूछेंगे कि मैम क्या मैं इसको ले सकता हूँ, तो मैम क्या बोलेंगी, श्योर, क्यों नहीं। ठीक है बच्चों, तो हम लोग यहाँ से अब आप लोग how was your Sunday से लेकर के और यहाँ तक राइट डाउन कर लीजिए, यहाँ से लेकर और यहाँ तक, ठीक है। वीडियो को रोक लो यहीं पर, पॉज कर लो और इसको राइट डाउन कर लीजिए। ये आपका बच्चों चैप्टर 17, चैप्टर 18 डन हो गया। ओके बच्चों, तो अब आपको जैसा पता है मैं टेस्ट का इन्फॉर्मेशन आपको दे दूं, आप बच-, सभी को पता है, अब तो सब बच्चे टेस्ट दे रहे हैं। तो बच्चों आप लोग का टेस्ट पिछले संडे को, संडे को नहीं सॉरी सैटरडे को टेस्ट होता है। पिछले सैटरडे को हमने हमारा टेस्ट हुआ था चैप्टर 13 तक, ठीक है बच्चों, तो चैप्टर 13 तक हमारा टेस्ट कंप्लीट हो चुका है। ओके, तो इस बार बच्चों आपका टेस्ट क्या होगा वो आप देख लीजिए। इस बार आपका टेस्ट होगा चैप्टर 14, जिसमें हमने शॉपिंग के बारे में स्टडी किया है। चैप्टर 14 हमारा यहाँ तक होगा, ठीक है, यहाँ तक। उसके बाद हमारा टेस्ट होगा चैप्टर 15, ठीक है, ये देखिए ये यहाँ तक चैप्टर 15, तो चैप्टर 14, 15, उसके बाद चैप्टर 16, चैप्टर 16 यहाँ से स्टार्ट होकर के और यहाँ तक है, ठीक है बच्चों। तो चैप्टर 14, 15, 16 का टेस्ट होगा। और बाकी आपको पता है कि टेस्ट कैसे होता है। टेस्ट में बच्चों हमारे चैप्टर्स होते हैं, फिर कितने मार्क्स का होता है, ठीक है। 14, 15, 16 आपका टेस्ट होगा और मार्क्स कुल कितने होंगे? हंड्रेड मार्क्स के होंगे। क्वेश्चन कितने होंगे? फिफ्टी क्वेश्चन होंगे। पचास क्वेश्चन आपके होंगे, हर एक क्वेश्चन जो है वो टू मार्क्स का होगा। और आपको पता है कि क्वेश्चन का आंसर जो आप दे रहे हैं, आंसर आपको कैसे देना है वो भी आपको पता है। जब आप टेस्ट कंप्लीट कर लेंगे तो आपके कितने मार्क्स आते हैं ये आपको कहाँ बताना है? कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। बहुत सारे जहाँ आपका वीडियो चल रहा है ना उसके नीचे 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 जाते हैं तो हमारा कमेंट बॉक्स आता है। या आजकल आप जो है अगर आपने यूट्यूब अपडेट किया है तो जहाँ आपका वीडियो चल रहा है उसके ठीक वीडियो के नीचे ही आपको यहीं पर जहाँ लिखा होगा ना हमारे चैनल का नाम, उसके ठीक नीचे ही आपको कमेंट बॉक्स देता है, ठीक है बच्चों। तो सभी बच्चों को अपने नेम, क्लास और मार्क्स ये आपको कमेंट बॉक्स में डालना है टेस्ट देने के बाद। ओके बच्चों, तो सभी बच्चे प्रिपेयर कर लेना आप लोग चैप्टर 14, 15 और 16, ठीक है। यहाँ तक आपका चैप्टर 16 तक टेस्ट में आएगा, ठीक है। तो स्टडी करते रहिएगा। ओके बच्चों, हैव नाइस डे।